वेलकम तो दा वर्ल्ड आफ सिविल गुरुजी मैं कॉर्परेट टेनर किशा नोजा आप सभी का स्वागत करता हूँ आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं रेड ब्रिक्स के बारे में कि उसकी हम लोग क्वांटिटी कैसे निकालते हैं उसकी क्या-क्या क्लासिफिकेशन होते हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और अगर आप चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि आगे कि जो भी नोटिफिकेशन है वो आप सबको मिल सके तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो इस व वही चीज़ कर अगर मुठ साइट में जाके देखते हैं अगर इसका मेजर्मेंट तो वह कैसा हो जाता है चलिए देखते हैं अगर मैं इस ब्रिक का मेजर्मेंट लूँ तो में को यह धिना होगा कि मेरी जो X 100 X 100 mm तो यहां से हम लोग को यह चीज़ डिफर हो जाती जब हम लोग number of bricks निकालना चाहेंगे तो अगर मैं red bricks के बारे में बात करूँ तो generally इसका जो color है वो उसके iron oxide presence होने के कारण उसका जो color है वो red हो जाता है आप यहां उपर में देख पा रहे हैं कि एक impression है जिसको हम लोग frog बोलते है जो की एक bond की तरह काम करता है दो bricks के बीच में generally इसकी depth हम लोग 10 mm से 12 mm के बीच में लेते हैं यहां पे जो इसका compressive strength होता है bricks का वो होता है आपका 30 to 35 kg पर square centimeter इसकी जो cost होती है वो जादा रहती है in comparison to fly ash और यहां पे जो हम लोग red bricks use कर रहे है यहां पे यह जो इसका manufacturing process है यह generally हमारे clay soil से prepare होता है जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि मेरे पिछे एक site है जहां पे brick work का का काम हुआ है और अभी यहां पे finishing का का काम चल रहे है जहां पे अभी white wash हो रहा है अगर यहां पे अगर में को पता करना हो कि कितनी number of bricks लगी है तो सबसे पहला काम में को यह करना है कि मेरे site पे जो bricks use हो रही है में को उसका size लेना होगा जो कि मैंने ले लिया जो कि होगा आपका 230 by 100 by 100 mm वहां से मेरे को number of bricks निकालने के लिए जस्ट मेरे को walls की length और height measure करनी है तो suppose अगर मैं है measure करता हूँ और मेरे अगर wall की length और height में को पता चल जाती है कितने number of walls लगेंगे तो उसको कैसे calculate करेंगे कि हमको कितने number of bricks लग रहे हैं इस construction में उसको चली हम लोग देखते हैं आगे calculation part में तो जैसे कि आप लोगों ने site में देखा कि हम लोग brick की बात कर रहे थे तो यहाँ पे मैंने एक wall ली है जिसकी length है आपकी 5 meter width है आपकी 200 mm जो की हो जाएगा आपका 0.2 meter height है आपकी 3 meter यहाँ पे मैं standard size ले रहा हूँ brick का जो की होता है आपका size of brick without motor के case में 119 to 19 to 90 mm यहाँ पे जो हम लोग motor bed use करते हैं जो हम लोग cement motor use करते हैं वो 10 mm का लेते हैं फिर यहाँ पे size of brick with motor यहाँ पे हम लोग करते हैं कि जो motor bed है उसकी thickness को हम लोग bricks के size में add कर देते हैं जो की आपका standard size आता है width motor के case में 200 into 100 into 100 mm अब यहाँ पे मैं volume of wall निकालूंगा जो की हो जाएगा आपका 5 meter into 0.2 meter into 3 meter वहाँ से मेरा volume आ गया 3 cubic meter अब यहाँ पे अगर मेरे को number of bricks निकालना होगा standard size के case में तो मैं करूंगा total volume divided by size of brick with motor तो यहाँ पे जो मेरा volume आया था वो 3 cubic meter आया था जो size of brick with motor है मेरा 0.2 meter into 0.1 meter into 0.1 meter वहाँ से मेरे जो number of bricks निकल किया है standard size के लिए वो हो गया आपके 1500 numbers मतला मेरे को 1500 bricks लगेंगे उस wall को construct करने में फिर वही चीज अगर मैं दूसरा example लो जो कि मैं site में गया था मैंने site में brick का size देखा था कि मेरा जो without motor के case में जो size of brick आया था वो आया था 230 into 100 into 100 mm यहाँ पे भी हम लोग motor weight 10 mm कलेंगे यहाँ से size of brick with motor निकालने के लिए जो मेरे पास motor weight 10 mm का वो मैं उसको add कर दूँगा वहाँ से मेरा जो size of brick आयागा वो हो जाएगा 240 into 110 into 110 mm फिर same हम लोग जो volume of wall निकालेंगे यहाँ पे जो मैंने width ली है wall की वो 0.23 meter ली है क्योंकि मैंको वो उस wall में उस brick को adjust करना है तो उसके लिए जो मेरा volume of wall होगा वो हो जाएगा 5 meter into 0.23 into 3 meter so volume of wall मेरे पास मिल जाएगा 3.45 cubic meter similarly अगर मैं एको number of bricks निकालने होंगे तो मैं वही formula यूज़ करूंगा total volume divided by size of brick with motor यहाँ पे मेरा जो total volume है वो है 3.45 divided by जो size of brick with motor के case में हम लोग लेंगे 0.24 meter into 0.11 meter into 0.11 meter वहाँ से मेरा जो number of bricks निकल के आएगा वो आएगा 1190 numbers तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मेरे पास चोई standard size of brick था उसके case में मेरे को जो number of bricks निकल क्या है वो आये थे 1500 पर वही चीज़ अगर मैं number of bricks side पे मेरे पास जो brick की size थी उसके accordingly मैंने निकाला तो मेरे पास आगया 1190 numbers में तो इस तरह से हम लोग number of bricks निकालते हैं कोई भी wall के case में जो generally हम लोग अगर एक room का लेंगे तो room में जो भी हमारे door window आते हैं उसके deduction करते हैं हम लोग तो इसका अगर deduction सीखना होगा आपको कैसे deduct करके यहां पर हम लोग cement motor की भी quantity निकालते हैं तो दोस्तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि हमारे bricks का जो standard size था without motor के case में वो होता है आपका 1190 to 19 to 90 mm पर यहां जब हम लोग ने site पर आके उसी bricks को measure किया तो वो हो गया आपका 230 x 100 mm without motor की case में तो वही चीज हम लोग को ध्यान रखना पड़ता है कि हमारे site में कौन से size के brick use हो रहे हैं और वो size के accordingly हमने जो number of bricks निकाले वहां से हमको exact quantity पता चल जाएगी कि हमको कितने bricks use करेंगे ताकि हमारा wastage कम हो जैसे कि आप लोगों को पता है कि at the time of transportation अगर हमारे site में जब भी हम लोग bricks को transport करते हैं तो उसके लिए जो हम लोग wastage लेते हैं वो 10% का लेते हैं यहां पे अगर मैं cost की बात करूं तो generally हमारा जो first class brick, second class brick, third class brick यह सब जो हम लोग construction में use करते हैं उसका cost range होता है आपका per piece 5 to 7 rupees के accordingly पर हम लोग इसको trolley के हिसाब से मंगाते हैं एक ट्रॉली में आपके 1500-2000 bricks आ जाते हैं जिसका rate आपको 13,000-14,000 के accordingly मिल जाता है तो इस तरह से हम लोग ने इस video में देखा कि कैसे हम लोग number of bricks निकालते हैं अगर आपको यह जानना होगा कि हम लोग number of bricks निकालने के बाद जो उसमें motor use करते हैं वो motor की quantity, उसमें cement की quantity, sand की quantity अगर आपको जानना है कि हम लोग इसको कैसे बनाएंगे उसके साथ-साथ में ही इसको हम लोग smart work के through excel sheet में हम लोग कैसे निकालेंगे उसके लिए आप विजिट कर सकते हैं www.sivilguruji.com पे जहां पे आप लोगों को totally quantity survey बता जाएगा brick work part के बारे में तो दोस्तो इसी तरह बने रहिएगा सिविल गुरुजी के साथ मिलते हैं next वीडियो में करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल के बात गुरुजी के साथ